तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में जो हम वुमेन्स यूरो का मैच कवर करने वाले हैं वो रहेगा Switzerland women's versus Netherland women's के बीच। मैच का वेन्यू होगा न्यूट्रल इंग्लैंड। किक ऑफ होगा रात में 9:30 पीएम पे। बात करें नीदरलैंड वुमेन्स की तो ये team one of the top team मानी जाती है वुमेन्स फुटबॉल की। इनकी फीफा रैंकिंग है फिफ्थ। इनका मैच है स्विट्जरलैंड वुमेन से, जो कि एक एवरेज सी डिसेंट सी टीम है। इनकी फीफा रैंकिंग है 17। तो बहुत ज़्यादा गैप है फीफा रैंकिंग में नीदरलैंड और स्विट्जरलैंड की, और स्क्वाड क्वालिटी में भी नीदरलैंड एक फार बेटर टीम है एज कंपेयर टू स्विट्जरलैंड। अभी मैं आपको इनका वाला ग्रुप दिखाऊं तो इस ग्रुप में Netherland top of the table में है, फर्स्ट पोजीशन में। दो में अपने एक मैच जीती है, एक उन्होंने ड्रॉ किया है, चार गोल स्कोर किए, तीन कंसीड किए और फोर इनके पॉइंट है। वहीं स्विट्जरलैंड इस ग्रुप में बॉटम में है, फोर्थ पोजीशन में, दो में वो एक मैच ड्रॉ खेली है, एक मैच वो हारी है, यानी कि एक भी मैच नहीं जीती है, तीन गोल स्कोर किए, चार कंसीड किए और सिर्फ एक ही उनका पॉइंट है। तो अगर आज नीदरलैंड एक ड्रॉ भी करा लेती है ना, तब भी ये नेक्स्ट राउंड में पहुंच जाएगी। जीतने में तो ऑब्वियस सी बात है पहुंच ही जाएगी, बट स्विट्जरलैंड के लिए मैच बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उनको एक बड़े मार्जिन से नीदरलैंड को हराना भी है और उनको ये भी फोकस करना है कि जो दूसरा रिजल्ट है स्वीडन और पोर्टुगल वाला, वो भी उनके फेवर में जाए। तो मैच ज़्यादा ईजी नहीं होगा स्विट्जरलैंड के लिए, क्योंकि एक तो उनको टफ अपोनेंट से फेस करना है, दूसरा उनको उनको भी बड़े मार्जिन से हराना है। वहीं अगर मैं आपको रिसेंट लास्ट जो दो मैचेस इस ग्रुप के हुए हैं नीदरलैंड के वो दिखाऊं, पहला मैच उन्होंने एक टॉप स्वीडन टीम से खेला था, वन वन से ड्रॉ रहा था, जो एक गोल आया था उनकी स्टार स्ट्राइकर जिल रूट ने स्कोर किया था। और जो सेकंड मैच हुआ था वो नीदरलैंड ने थ्री टू के मार्जिन से पोर्टुगल को हराया था, इसी ग्रुप का मैच था। वेंडी डोंक, इगुरोला और वेंडर ग्राक, इन तीनों ने स्कोर किया था। लीकी मार्टिन्स और स्पीडसे का असिस्ट आया था। तो ये नीदरलैंड के अभी तक के दोनों मैचेस हैं। ऑल्दो मैं ये कहूँगा कि बहुत ज़्यादा कन्विंसिंग भी परफॉर्मेंस नीदरलैंड का नहीं रहा, बिकॉज दोनों मैच में वो क्लीन शीट नहीं रख पाए, लेकिन ठीक ठाक ही फिर भी किया है। वहीं स्विट्जरलैंड के जो अभी तक दो मैचेस उन्होंने खेले हैं, सबसे पहले उन्होंने टू टू का ड्रॉ खेला था पोर्टुगल वुमेन से। गोमेस, सॉरी ये मैंने गलत स्टेट लिख दिया, मैंने पोर्टुगल के प्लेयर के लिख दिया, अभी चेंज कर देता हूँ। हाँ, तो उस मैच में ये गोल स्कोरर थे स्विट्जरलैंड के, शॉ ने गोल मारा था, किविक ने गोल मारा था और बैकमैन ने असिस्ट दिया था। जबकि जो दूसरा मैच हुआ था वो स्वीडन से टू वन से हार गए थे, जो लास्ट मैच था इनका, उसमें जो एक गोल आया था वो भी बैकमैन ने स्कोर किया था। तो ये दोनों टीम्स के लास्ट दो दो मैचेस के रिजल्ट है और ये मैंने गोल स्कोरर्स भी लिख दिए। फिलहाल इस मैच की बात करें, नीदरलैंड वुमेन एक क्लियर कट फेवरेट टीम होने वाली है, तो स्मॉल लीग में हम नीदरलैंड वुमेन को ही बैक करके अपनी टीम बनाएंगे। हाँ, ग्रैंड लीग में आप श्योरली कुछ कॉम्बिनेशन स्विट्जरलैंड वुमेन फेवर के भी ले आना, क्योंकि नीदरलैंड ने अभी तक बहुत ज़्यादा कन्विंसिंग परफॉर्मेंस नहीं किया और स्विट्जरलैंड वुमेन के लिए डू और डाई मैच है, तो इनके प्लेयर हाईली मोटिवेटेड रहेंगे, क्या भरोसा एक अपसेट प्रोड्यूस कर दे। बट स्मॉल लीग में मैं आपको सजेस्ट करूंगा नीदरलैंड वुमेन को ही बैक करके अपनी टीम बनाएंगे। फिलहाल प्रोबेबल लाइनअप पे आने से पहले एक चीज़ कहना चाहूँगा, इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं। Telegram Channel का लिंक आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, यह आपको मिल जाएगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। 4200 के आसपास सब सारा चैनल आपको मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स या टॉप पिन comment में जाइए, Telegram Channel से जरूर से जरूर ज्वाइन हो जाइए। प्रोबेबल लाइनअप पे आते हैं, पहले बात कर लेते हैं फेवरेट्स नीदरलैंड वुमेन की। तो मेरे अकॉर्डिंग ये फेवरेट्स होंगे। अभी के लिए मैं इनके ही मैक्सिमम प्लेयर पिक करने वाला हूँ, यानी कि मैं सेवन प्लेयर पिक करूंगा नीदरलैंड वुमेन से। तो नीदरलैंड वुमेन के लिए अभी भी इनकी स्टार स्ट्राइकर मडेमा बाहर है। इनकी इलेवन देखते हैं। वैन डोमसिलार इनकी गोलकीपर होंगी, चार इनकी डिफेंडर होंगी विलम्स, वेंग्राक्ट, नाविन और यानसन। अब यहाँ पिछले मैच में क्या हुआ था, Janssen as a centre back खेली थी क्योंकि नाविन बाहर थी और लेफ्ट बैक में कोई दूसरी प्लेयर खेली थी, बट आज रूमर्स निकल के आ गए कि नाविन वापस आ रही हैं, तो यानसन अपनी नेचुरल जो पोजीशन है as a left back shift हो जाएंगी और नाविन उनकी प्लेस ले लेगी सेंटर बैक पोजीशन में। फिलहाल अगर किसी एक टीम को क्लीन शीट के लिए यहाँ पे बैक करना होगा, मैं नीदरलैंड वुमेन को करूंगा, बट मुझे यहाँ ये भी डाउट है कि नीदरलैंड इजीली तीन या चार गोल मार सकते हैं, तो हम यहाँ पे एक या हो सके तो दो एक्स्ट्रा अटैकर भी ले आ सकते हैं। बट अभी भी मैं टोटल तीन डिफेंडर तो ले आऊंगा इस चार में, बट आप चाहे तो चारों के चारों डिफेंडर पिक करके चल सकते हैं। फिलहाल इनके डिफेंस में मेरी टॉप टू चॉइस रहेंगे वेंग्राक्ट एंड विलम्स, ये दोनों मेरी number one and number two choice है। वेंग्राक्ट हेडर में बहुत बहुत सॉलिड है, जब भी कॉर्नर सेट पीसेस होते हैं स्पीड से जो है ये वेंग्राक को ही टारगेट करती है और इन्होंने एक हेडेड गोल भी मारा लास्ट मैच में, और ये पीछे से लॉन्ग बॉल्स भी प्रोवाइड करती हैं। ये बहुत अच्छी प्लेयर है डिफेंसिव वाइज पासेस वाइज भी, तो ये मेरी नंबर वन चॉइस है। विलियम्स मेरी नंबर टू चॉइस है, ये भी अटैकिंग वाइज डिसेंट है, डिफेंसिव वाइज डिसेंट है। नंबर थ्री अभी के लिए मैं यानसन के साथ जा रहा हूँ because as a full back खेल लिए तो ये ज़्यादा अटैक करेंगे एज कंपेयर टू नावेन, जबकि नावेन अभी इंजरी से कम बैक कर रही है। ऐसा भी हो सकता है इनके कुछ मिनट्स कट कर दिया जाए, मतलब इनको रेस्ट दिया जाए अगर सिक्सटी सिक्सटी फाइव मिनट में नीदरलैंड अच्छी पोजीशन में रहती है। इस वजह से अभी के लिए मेरी लास्ट चॉइस रहने वाली है। तो अभी मैं इन तीन डिफेंडर के साथ जा रहा हूँ, वेंग्राक, विलियम्स और यानसन के साथ। आपको चार चूज करने हैं, आप नावेन को भी ऐड कर लेना। डिफेंसिव मिडफील्ड में ग्रोनेन खेलेंगे, अभी मैं इग्नोर कर रहा हूँ, मैं ज़्यादा अटैकिंग प्लेयर्स पे फोकस कर रहा हूँ। मैं स्पीड से को शोरली पिक करने वाला हूँ। मेन रीजन क्या है, दोनों मैचेस में इन्होंने without goal assist twenty five plus point दिए हैं, और दूसरी बात सारे corner kick, free kick speed से ही रहती है, तो इस वजह से बहुत ज़्यादा चांस क्रिएट कर पाती हैं। और लास्ट मैच में इन्होंने जो हेडेड गोल मारा था, किसने मारा था, एग्यूरोला ने मारा था, उसमें असिस्ट दिया था, और एक और बार इन्होंने असिस्ट दिया था, लेकिन वो जो गोल था वो डिसअलाउड हो गया था। तो स्पीड से एक बहुत सेफ प्लेयर है, मैं इनको श्योरली पिक करने वाला हूँ। मैं लीकी मार्टिन्स हो गया, जिल रूड हो गया और वेंडी डॉक हो गया, इन तीनों को भी हंड्रेड परसेंट अभी के लिए पिक करके चल रहा हूँ। लीकी मार्टिन्स वर्ल्ड फुटबॉल में एक बहुत बड़ा नाम है, बारसा वुमेन के लिए खेलती हैं। लास्ट दोनों सीजन इन्होंने पंद्रह प्लस गोल मारे हैं। ऑल्दो यहाँ पे अभी तक स्टार्टिंग दो मैचेस में उतना अप टू the mark नहीं किया, स्टिल अच्छे फैंटेसी पॉइंट ये दे रही है, पिछले मैच में असिस्ट भी दिया, लेकिन लीकी मार्टिन जैसी प्लेयर्स हम डिजर्व करते हैं ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस करे, मतलब हम इनसे एक्सपेक्ट करते हैं कि ये और ज़्यादा अच्छा करें और ज़्यादा गोल असिस्ट करें। अभी तक तो नहीं आया, बट I think ये ड्यू है, आज अगर इनका दिन होता है इजीली हैट्रिक तक स्कोर कर देंगे, इतनी बड़ी स्ट्राइकर है, इतनी बड़ी अटैकर है। तो मैं लीकी मार्टिन्स को श्योरली पिक करूंगा, मैं जिल रूट को भी श्योरली पिक करूंगा। पहले मैच में इनका गोल आया, लास्ट मैच में भी गोल आया था, लेकिन वो मार्जिनल ऑफसाइड के कारण मतलब डिसअलाउड हो गया था। बट रूट भी एक बहुत बड़ी अटैकर है, ये भी कभी भी गोल असिस्ट कर सकते हैं, मैं इनको भी पिक कर रहा हूँ। और मैं वेंडी डोंग को भी पिक कर रहा हूँ। पिछले मैच में इन्होंने भी एक बेहतरीन गोल मारा। अटैकिंग वाइज ये बहुत ज़्यादा अच्छी हैं, जब भी इनको मौका मिलता है ये रन्स बनाती है बॉक्स में सीधे और ये गोल मारने का देखती हैं। तो मैं इन तीनों अटैकर को श्योरली पिक करने वाला हूँ। प्लेयर बेरेनस्टीन भी बहुत अच्छी हैं। पिछले मैच में इन्होंने जो एक गोल डिसअलाउड मैंने बताया था आपको हुआ था, वो रूट वाला ही था आई थिंक, उसमें असिस्ट दिया था, बट वो मार्जिनल ऑफसाइड के कारण डिसअलाउड होता। पेस वगैरह इनके पास अच्छी है, काफ़ी ऑन टारगेट भी ले रही थी, लेकिन प्रॉब्लम क्या है ना, सबको हम पिक नहीं कर सकते। तीन डिफेंडर में ले जा रहा हूँ और चार अटैकर में ये हो गए, इस वजह से अभी के लिए मैंने बेरेनस्टीन पिक नहीं किया, बिकॉज फैंटेसी वाइज ये विदाउट गोल असिस्ट ट्वेंटी से कम पॉइंट ही दे रही है। लेकिन ये ग्रैंड लीग की बहुत बड़ी पिक बन जाएगी आपकी, बिकॉज इनके पास बहुत चांसेस आ रहे हैं। अगर ये इजीली दिन हुआ तो एक दो गोल मार देगी, जीएल में आप अच्छा कर सकते हो और आपको पॉइंट लेना है। आप स्पीड से के प्लेस में चाहे तो इनको स्मॉल लीग में भी पिक कर सकते हैं, बट अगर गोल असिस्ट नहीं आया स्पीड से इनके इनसे इनके कंपेरिजन में बहुत ज़्यादा पॉइंट दे सकती हैं। तो यहाँ पे आप अपना कॉल लेना, बट अभी के लिए मैं इनको इग्नोर कर रहा हूँ स्मॉल लीग में, आप चाहे तो पिक कर सकते हैं। तो ये नीदरलैंड वुमेन की प्रोबेबल इलेवन थी। लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। अभी के लिए जो मैं सेवन प्लेयर पिक कर रहा हूँ, मैं ये तीन डिफेंडर वेंग्राक्ट, विलियम्स और यामसन को पिक कर रहा हूँ। मैं स्पीड से पिक कर रहा हूँ लीकी मार्टिन्स, रूट और वेंडी डोंग, मैं इन सात प्लेयर के साथ जा रहा हूँ। फिलहाल पेनाल्टी आई थिंक लीकी मार्टिन्स यहाँ पे लेंगी, वर्ल्ड कप क्वालिफायर्स में भी यही पेनाल्टी टेकर थी। ये मैंने इनके स्टेट लिखे हैं वर्ल्ड कप क्वालिफायर के नीदरलैंड वुमेन के, आप ये स्टेट देख सकते हैं। अपोनेंट की बात करने से पहले एक बार फिर से रिमाइंड दिला देता हूँ, इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं। Telegram Channel का लिंक आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या आपको मिल जाएगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। फोर्टी टू हंड्रेड के आसपास सब वाला चैनल आपको मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स या टॉप पिन comment में जाके Telegram Channel से जरूर से जरूर ज्वाइन हो जाइए। फोर्टी टू हंड्रेड आपको सब्स मिलेंगे और टेलीग्राम में आपको चैनल मिलेगा Fantasy Sports Spy फुटबॉल नाम से, इस चैनल से आपको ज्वाइन हो जाना है। अब हम बात करते हैं अपोनेंट स्विट्जरलैंड वुमेन की। तो थालमैन इनकी गोलकीपर इंपॉर्टेंट होंगी, बिकॉज मैं एज्यूम कर रहा हूँ ज़्यादा अटैक करेगी अपोनेंट नीदरलैंड, तो यहाँ पे थालमैन हमें अच्छे खासे सेविंग पॉइंट्स इस मैच में दे सकती हैं। चार इनके डिफेंडर है मारिट्स, केलिगरीस, किविक और एगबोगुन। अब वैसे मैं अभी के लिए एक भी इनका डिफेंडर पिक नहीं कर रहा हूँ, बिकॉज किसी भी डिफेंडर के इनके अभी तक फैंटेसी वाइज कंसिस्टेंट पॉइंट नहीं आए हैं। दूसरी चीज़, अगर नीदरलैंड बहुत ज़्यादा गोल्स मारती हैं तो हो सकता है इनके कुछ कुछ डिफेंडर नेगेटिव में चले जाएँ, कुछ कुछ फाइव या टेन से भी कम पॉइंट दे। तो अभी के लिए मैं एक भी डिफेंडर के साथ नहीं जा रहा हूँ। स्टिल आपको किसी के साथ जाना है। आइक बोगन के डिसेंट मुझे डिफेंसिव नंबर लगे थे, बाकी किविक ने पहले मैच में हेडेड गोल मारा था, तो मे भी आप चाहे इनके साथ जा सकते हैं, बट मैं एक भी डिफेंडर पिक नहीं कर रहा हूँ।
मैंडली और वाल्टी डिफेंसिव मिडफील्ड में खेलेंगे, मैं मैंडली इग्नोर कर रहा हूँ। वाल्टी ठीक ठाक प्लेयर है, दोनों मैच में इन्होंने अच्छे खासे डिफेंसिव वर्क किया है, तो वाल्टी हमारे लिए मिडफील्ड में एक ऑप्शन है। मैं मस्ट पिक नहीं कर रहा हूँ because मैं अदर ऑप्शन पे ज़्यादा फोकस कर रहा हूँ, बट वाल्टी एक श्योरली ऑप्शन होने वाली है। अब मैं मिडफील्ड से रूटलर को श्योरली पिक करूंगा, ऑल्दो ये दोनों मैच में जल्दी सब्सिट्यूट हुई है, लेकिन इन्होंने जितने भी मिनट खेले ना उसमें बहुत ज़्यादा डिफेंसिव पॉइंट दिए हैं और आई थिंक ये विदाउट गोल असिस्ट 25 प्लस पॉइंट दे गई है दोनों ही मैचेस में। साथ में एज अ विंगर या एज अ लेफ्ट मिडफील्डर खेल है तो वहां से गोल असिस्ट का चांस भी बनता है काउंटर अटैक में। इस वजह से मैं रूटलर को सबसे पहले पिक कर रहा हूँ। मैं कॉर्नो गोरसेविक को भी पिक कर रहा हूँ, बारसा वुमेन के लिए खेलती है। आई थिंक स्विट्जरलैंड वुमेन में सबसे नोन नेम यही है, अटैकिंग प्लेयर यही है, लेकिन अभी तक दोनों मैचेस में फ्लॉप रही। वर्ल्ड कप क्वालिफायर में छः गोल छः असिस्ट किए थे और इनमें और बैकमैन में कोई एक पेनल्टी भी ले सकता है। तो यहाँ पे आज स्विट्जरलैंड वुमेन को गोल्स की जरूरत है, इस वजह से मैं इनकी बेस्ट प्लेयर को यहाँ पे श्योरली ड्रॉप नहीं करने वाला। हाँ, कोई श्योर है नीदरलैंड वुमेन क्लीन शीट रख लेगी, आप कॉर्नो गोरसेविक को तब उस केस में पिक मत करना, सीधे सीधे उनके प्लेस में आप वाल्टी पिक कर लेना, because without goal assist Crnogorcevic जो है ये ज़्यादा पॉइंट नहीं दे रही है। लेकिन अभी के लिए मैं इनको पिक करके चल रहा हूँ अलॉन्ग साइड रूटलर। शॉ और बैकमैन दोनों फॉरवर्ड में मिलेंगी। मैंने आपको लास्ट मैच में बताया था बैकमैन एक फार फार बेटर प्लेयर है कंपेयर टू शॉ, और वही चीज़ हुई, बैकमैन ने पिछले मैच में हमारा क्लीन स्वीप कराया था गोल मार के। बैकमैन ज़्यादा बेटर है क्योंकि ये फ्री किक वगैरह भी ले रही थी, इनके पास फुटवर्क वगैरह भी अच्छा है, अटैकिंग वाइज ये अच्छी है, लेकिन ऐसा नहीं है शॉ नहीं कर सकती, शॉ ने भी पहले मैच में गोल मारा है, तो यहाँ पे आप अपना कॉल लेना, बट अभी भी मैं बैकमैन के साथ ही जाऊंगा, बट आप यहाँ पे चाहे तो शॉ को पिक कर सकते हैं। ये कॉल एक टोटल फिफ्टी फिफ्टी रहने वाला है। तो ये स्विट्जरलैंड वुमेन की प्रोबेबल इलेवन थी, यहाँ से भी मैंने आपको लगभग सभी चीज़ें डिटेल में एक्सप्लेन कर दी, और पेनाल्टी भी कॉर्नो गोरसेविक हो गई, बैकमैन हो गई, इनमें से कोई एक ले सकता है। फिलहाल जो मेरी प्रेडिक्शन रहेगी, मैं एक टू नील या एक थ्री वन नीदरलैंड विक्ट्री के साथ जा रहा हूँ। आई थिंक यहाँ पे नीदरलैंड फेवरेट है। तो ये मेरी डेमो रफ टीम है। गोलकीपर मैंने स्विट्जरलैंड वुमेन के लिए है, मैंने तीन डिफेंडर लिए नीदरलैंड की, जो उनकी गोलकीपर क्या नाम है, जो उनकी सेंटर बैक है वेंग्राट को मैंने पिक किया, मैंने यानसन और विलियम्स पिक किए हैं। यहाँ मैंने स्पीड से लिए हैं, मैंने वेंडी डोंग लिए हैं, और यहाँ पे मैंने जिल रूड लिया और मैंने लीकी मार्टिन्स को पिक किया है। यहाँ मैंने रूटलर, कॉर्नो गोरसेविक और बैकमैन लिया है। आपको लग रहा है कॉर्नो गोरसेविक फ्लॉप जाएगी, सिंपली आप हटा के उनके प्लेस में सेफ वर्ल्टी के साथ जा सकते हैं, जो आपको विदाउट गोल असिस्ट अच्छे खासे पॉइंट दे सकती है। अब हम नीदरलैंड बैक करें तो कैप्टन वाइस कैप्टन हमारा यहीं से होगा। अभी तक लीकी मार्टिन्स ने अप टू द मार्क नहीं किया, लेकिन इनकी रेपुटेशन बहुत अच्छी है, बहुत बड़ी स्ट्राइकर है, तो मैं एक बार फिर से ट्रस्ट करके इनको अपनी कैप्टनसी दे रहा हूँ। वाइस कैप्टनसी में मेरे पास जिल रूड एक बहुत अच्छा ऑप्शन है, मेरे पास वेंडी डोंग का ऑप्शन है, ये दोनों ज़्यादा गोल लाइकली गोल स्कोरर हो सकती हैं, जबकि जो स्पीड्स हैं उतने गोल नहीं मारती, लेकिन ये असिस्ट वगैरह बहुत करती हैं, तो ये भी एक डिसेंट ऑप्शन है। अगर आपको लीकी मार्टिन्स कैप्टन नहीं करनी, आप जिल रूड या वेंडी डोंग में किसी को कैप्टन करके मार्टिन्स को वाइस कैप्टन कर सकते हैं। फिलहाल ये मेरी डेमो रफ टीम थी। जो भी मेरी अपडेटेड फाइनल टीम होगी विद कैप्टन वाइस कैप्टन आपको मिलेगी हमारे Telegram Channel में, तो Telegram Channel का लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ज्वाइन कर लीजिए।